हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है सुधीर और आज हम पढ़ेंगे सेट नंबर फोर। बहुत सारे क्वेश्चन हैं और मैंने ऐसे 25-25 क्वेश्चन अपलोड कर रखे हैं bal vikas के, तो आप लोग वीडियो को देख सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। क्या है वीडियो में 25 क्वेश्चन है bal vikas के, ठीक है। UP TET, S TET, REET, MPTET जितने भी एग्ज़ाम होते हैं जिसमें भी bal vikas आता है, ये सारे क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट है। तो आइए देखते हैं कि किस तरीके से इन सभी क्वेश्चंस को हम लोग करते हैं। तो हमारे पास पहला क्वेश्चन क्या है, तो हमारे पास जो पहला क्वेश्चन पहला क्वेश्चन क्या है, शिक्षा में अवरोधन का तात्पर्य क्या है। अवरोधन और अपव्यय, ये दोनों क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, अवरोधन और अपव्यय, ठीक है। और इससे पूछी जाती है कौन सी समिति जो है वो संबंधित है, तो ये संबंधित है हर्टांग समिति। तो चलिए देखते हैं अवरोधन का मतलब क्या है। किसी बालक का एक वर्ष से अधिक समय तक एक ही कक्षा में रहना, मतलब कि किसी बच्चे को जैसे वो फर्स्ट क्लास पढ़ा तो वो फिर से फर्स्ट क्लास में है, ठीक है, बार बार दो दो तीन साल वो फर्स्ट में ही पढ़ता है, तो इस प्रकार की प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं, अवरोधन कहते हैं। मतलब कि उसके विकास में क्या हो गया, अवरोध यानी कि ब्रेकर लग गया है, वो अगली कक्षा में नहीं जा पा रहा है। शिक्षा में अपव्यय क्या होता है, व्यय का मतलब आपको जानते ही हैं, खर्च होता है, अपव्यय। चलिए देखते हैं क्या लिखा है। बालक का अपनी प्राथमिक शिक्षा पूरे किए बिना ही विद्यालय छोड़ देना। जब बालक अपनी प्राथमिक शिक्षा को छोड़ देता है, विद्यालय आना बंद कर देता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, अपव्यय कहते हैं। क्या कहते हैं, अपव्यय कहते हैं। फिर अगला क्वेश्चन हमारे पास आता है, अधिगम का संबंधवाद सिद्धांत किसने दिया। तो अधिगम का जो संबंधवाद सिद्धांत था ये दिया था थॉर्नडाइक ने। देखिए थॉर्नडाइक के जो मुख्य नियम थे, मेन नियम ये थे तीन, और जो गौण नियम थे ये थे पाँच, और टोटल मिला के कितने थे, आठ। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछा जाता है, मुख्य नियम कितने थे, गौण नियम कितने थे और टोटल कितने थे, तो आठ थे। तो ये चीज़ें आप ध्यान में रखेंगे। चलिए आगे आते हैं अगले क्वेश्चन पे। किस कौशल में पूर्व ज्ञान का परीक्षण किया जाता है। देखिए पूर्व ज्ञान का जो परीक्षण किया जाता है वो सिर्फ एक ही कौशल में किया जाता है और उसे हम कहते हैं प्रस्तावना कौशल। क्या कहते हैं, प्रस्तावना कौशल। एनिमल इंटेलिजेंस के बारे में पुस्तक किसने लिखी या एनिमल इंटेलिजेंस पुस्तक किसकी है, तो यही है थॉर्नडाइक साहब की। किसकी है, थॉर्नडाइक साहब की। और थॉर्नडाइक ने किस पे प्रयोग किया था, बिल्ली पे। ये चीज़ें आप लोग धीरे धीरे ध्यान में रखेंगे। पुनर्बलन की अनुसूची किस वैज्ञानिक से संबंधित है, और बार बार आपसे पूछा जाता है कि पुनर्बलन का सिद्धांत भी किसने दिया था, तो ये दिया था स्किनर साहब ने, ठीक है। किसने दिया, स्किनर ने। इन्होंने चूहों पर प्रयोग किया था।
सारगर्भिता का नियम, तो सारगर्भिता का नियम किसने दिया था? तो ये दिया था गेस्टाल्टवादी यानी मैक्स वर्दिमन ने दिया था। देखिए सारगर्भिता का नियम क्या होता है, ठीक है, जैसे जो मनुष्य होता है वो क्या करता है, कोई भी अगर जटिल चीज़ है, जैसे कि कोई जटिल चीज़ आपको दिखती है तो उसमें वो सबसे आसान चीज़ों को खोजने का प्रयास करता है, इसी को हम कहते हैं सारगर्भिता का नियम, ठीक है, लॉ ऑफ प्रेगनेंस कहते हैं, ठीक है, प्रेगनेंस, ठीक है। तो ये किसने दिया था? मैक्स वर्दिमन ने, ध्यान रखिएगा। और कब मैक्स वर्दिमर पेपर में नहीं आता था, पूछा था किससे संबंधित है, तो गेस्टाल्टवादियों से ये संबंधित है, तो ये आप ध्यान में रखेंगे। अनुकूलन एडॉप्शन के बारे में किस मनोवैज्ञानिक ने बताया? तो बताया था जीन पियाजे ने। किसने बताया था? जीन पियाजे जो थे वे स्विट्जरलैंड के थे, ये भी आप ध्यान में रखेंगे। और ये संज्ञानवादी मनोवैज्ञानिक थे, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि संज्ञानवादी मनोवैज्ञानिक कौन है, तो ये हैं जीन पियाजे। चलिए, और चार अवस्थाओं में इन्होंने बांटा है चीज़ों को, बालक के विकास को। विकास कभी न समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह कथन किस विकास से संबंधित है? तो विकास कभी समाप्त नहीं होता, जीवन पर्यंत चलता है। ये सिद्धांत जो है यह है निरंतरता का सिद्धांत। कौन सा सिद्धांत है? निरंतरता का सिद्धांत। क्वेश्चन नंबर टेन पे आते हैं। बालक का विकास न केवल वंशानुक्रमण के कारण हो और न केवल वातावरण के कारण, वरन दोनों की अंत प्रक्रिया के कारण होता है। तो यहाँ पे ये चीज़ समझने वाली है कि हम ये, ये एक नंबर का क्वेश्चन हर पेपर में आता है, CTET टेट कोई भी आप ले लीजिए, हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आता है, बार बार आपसे पूछा जाता है कि बालक का विकास किस पे निर्भर करता है, तो ये इसके वंशानुक्रम और उसके वातावरण दोनों पे निर्भर करता है। और जब दोनों की अंतक्रिया के कारण ये होता है तो इसे हम कहते हैं अंतक्रिया का सिद्धांत। क्या कहते हैं? अंतक्रिया का सिद्धांत। अब आते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर इलेवन, संविधान के किस संशोधन से शिक्षा एक मौलिक अधिकार बन गई? तो कौन सा संविधान संशोधन था? छियासीवां संविधान संशोधन। इसमें क्या बताया गया कि छः साल से चौदह साल के सभी बच्चों तक निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध करानी होगी। और ये किसका दायित्व तो है? ये राज्य का दायित्व है, हर राज्य का दायित्व है कि छः से चौदह साल के बच्चों को निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा उपलब्ध करानी होगी। और आपसे पूछा जाता है कि ये किस अनुच्छेद में लिखा है, तो ये लिखा गया है अनुच्छेद इक्कीस ए में। किसमें लिखा गया? अनुच्छेद इक्कीस ए में। चलिए और एक चीज़ आपको बता देता हूँ, जो शिक्षा है, शिक्षा आपकी समवर्ती सूची में आती है। किसमें आती है? समवर्ती सूची में आती है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है आपसे पेपर में। चलिए तो ये हो गया। अब आते हैं कुछ अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, अभिप्रेरणा के मूल प्रवृत्ति का सिद्धांत के प्रतिपादक कौन थे? तो इनका नाम था मैकडूगल। कौन थे ये? मैकडूगल। और कब दिया था? उन्नीस सौ आठ में। चौदह प्रकार के मूल प्रवृत्तियों के बारे में इन्होंने बताया था और आपसे ये पूछा भी जाता है चौदह प्रकार के जो भी हैं। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। विकास की किस अवस्था विकास की किस अवस्था को कोल तथा ब्रूस ने संवेगात्मक विकास का अनोखा काल कहा है? तो अनोखा काल कोल और ब्रूस ने कहा है किसको? बाल्यावस्था। अब देखिए ये क्वेश्चन दूसरे तरीके से भी पूछा जा सकता है। बाल्यावस्था को संवेगात्मक विकास का अनोखा काल किसने कहा है? तो ये कहा है कोल तथा ब्रूस ने। तो ऐसे ही जब आप पढ़ना शुरू करेंगे कि एक क्वेश्चन से आप दो तीन क्वेश्चन बनाएंगे तो इस तरीके से आपको कम टाइम में ज़्यादा तैयार हो जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन क्या है? व्यवहार के कारण व्यवहार में परिवर्तन ही अधिगम है, ये कथन किसने कहा था? देखिए कथन बहुत इंपॉर्टेंट है, दो से चार कथन आपके पेपर में हमेशा आते हैं, चाहे वो टेट का हो सुपर टेट का हो, दो से चार आपके मिलते रहते हैं आपको। चलिए देखते हैं अगला क्या है। तो व्यवहार के कारण व्यवहार में परिवर्तन ही अधिगम है, ये किसने कहा है? ये कहा है गिलफोर्ड ने। किसने कहा है? गिलफोर्ड ने। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, नवीन ज्ञान तथा नवीन प्रतिक्रियाओं को अर्जन करने की प्रक्रिया अधिगम करने की प्रक्रिया है, ये किसने कहा? तो ये कहा वुडवर्थ ने। इसका मतलब यह है कि नवीन ज्ञान और नवीन प्रतिक्रियाओं के द्वारा जो भी चीज़ें अर्जन की जाती हैं इस प्रक्रिया को हम क्या कहते हैं? अधिगम। तो इसे ये किसने कहा था? ये मनोवैज्ञानिक थे, इनका नाम था वुडवर्थ। कौन थे? वुडवर्थ। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, अधिगम व्यवहार में उत्तरोत्तर अनुकूलन की एक प्रक्रिया है, या कथन किसका है? तो ये कथन कहा था स्किनर ने। पुनर्बलन का सिद्धांत किसने दिया था? स्किनर ने। चूहे और कबूतर पर प्रयोग किया था, ये सब चीज़ें ध्यान में रखेंगे आप, पूछा जाता है। ऑपरेंट कंडीशनिंग भी कहते हैं इनके। क्रिया प्रसूत अनुसंधान का सिद्धांत भी इन्होंने ही दिया था स्किनर साहब ने। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो आप याद रख सकते हैं। एटी नंबर क्वेश्चन है, आदतों, अच्छा मैं एक चीज़ आपको बता दूँ, ये जो नोट्स है ना ये मेरे खुद के लिखे हुए हैं, ठीक है, ये मैंने खुद लिखे हुए हैं और अच्छे अच्छे क्वेश्चन मैं लिखा हुआ हूँ जो आपके पेपर में आपको मिल सकता है। तो मैंने खुद अपने हाथों से इन सभी क्वेश्चंस को लिखा है, ये मेरी ही राइटिंग है और मेरी राइटिंग बहुत अच्छी नहीं है, तो थोड़ा सा आप लोग कंप्रोमाइज़ करिएगा, लेकिन जो चीज़ें बता रहा हूँ वहाँ से क्वेश्चन आपके पेपर में मिल सकते हैं। चलिए देखते हैं आगे के क्वेश्चंस को। आदतों, ज्ञान तथा अभिवृत्तियों का अर्जन ही अधिगम है, ये किसने कहा? तो ये कहा था क्रो एंड क्रो ने। किसने कहा था? क्रो एंड क्रो ने। उसके बाद है संप्रीति, संप्रत्यय, उपलब्धि शिक्षण का प्रतिमान। संप्रत्यय उपलब्धि शिक्षण प्रतिमान किसके द्वारा दिया गया? तो ये दिए थे ब्रूनर, ठीक है, ये वैज्ञानिक थे, इनका नाम था ब्रूनर। और देखिए ये जो शिक्षण प्रतिमान है ना, ये अभी पेपर में पूछा गया था, ये चारों का चारों, ठीक है, एक ही क्वेश्चन में पूछा गया था। तो इन सब चीज़ों को आप ध्यान में रखेंगे, इस तरीके से क्वेश्चन आ रहे हैं। अग्रिम संगठन शिक्षण प्रतिमान किसने दिया? तो ये थे वैज्ञानिक, इनका नाम था आसू बैल। कौन था? आसू बैल। बुनियादी शिक्षण प्रतिमान किसने दिया? तो बुनियादी शिक्षण का प्रतिमान दिया था वैज्ञानिक ग्लेजर ने। किसने दिया था? ग्लेजर ने। आता है अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, साइनेटिक्स शिक्षण प्रतिमान किसने दिया? तो ये जो वैज्ञानिक थे इनका नाम था गार्डन। क्या नाम था? गार्डन। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, समस्या समाधान का प्रथम चरण क्या है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आपको पे सीटेट में भी ये क्वेश्चन मिलता है, बार बार रिपीट होता है। तो सबसे पहले अगर आपको कोई समस्या है तो हम क्या करेंगे, पहले समस्या को जानेंगे कि वो समस्या है क्या, ठीक है। पहला स्टेप, हमेशा समस्या समाधान करने के लिए हमें पहले ये जानना पड़ेगा कि पहले समस्या क्या है, तभी तो भाई आप आगे की कार्रवाई करेंगे। चलिए अच्छा, चलिए एक एग्जांपल से इसको समझा देता हूँ। जैसे कोई झगड़ा हो जाता है, पुलिस आती है, तो पुलिस सबसे आगे आने के पहले पूछती है कि क्या मैटर है, यानी कि क्या समस्या है, ठीक है। तो इस तरीके से पहला क्या है, अगर कोई प्रॉब्लम होती है तो उसका समाधान क्या है, समस्या की पहचान। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, फ़ोन नंबर। बालकों का अधिगम सर्वाधिक प्रभावशाली होगा कब? तो सर्वाधिक प्रभावशाली कब होगा? जब बालकों का संज्ञानात्मक, भावात्मक, ठीक है, और मनोचालक पक्षों का विकास होगा। तो मनोचालक पक्षों का विकास होता है साइकोमोटर, ठीक है, मतलब कि हमारे मस्तिष्क की जो भी चीज़ें हैं उन सब चीज़ों का जब एक साथ विकास होगा तो अधिगम जो होगा वो सबसे सर्वाधिक प्रभावशाली होगा। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। और आपको एक चीज़ और बताता हूँ, अधिगम के तीन उद्देश्य हैं, कौन कौन से? संज्ञानात्मक उद्देश्य या पक्ष भी उसे हम कह सकते हैं, संज्ञानात्मक पक्ष, भावात्मक पक्ष, मनोचालक पक्ष। अब देखिए क्वेश्चन में ये पूछा जाता है कि ये किसने दिया, ठीक है, किसने दिया ये? तो ये दिया था बेंजामिन एस ब्लूम ने, ठीक है। तो ब्लूम एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने ये बताया था इसके बारे में। एंड फाइनली यहाँ पे वीडियो होता है ख़त्म। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप वीडियो को प्लीज़ लाइक करिए और हमारी हेल्प करिए। जहाँ पे भी आप शेयर कर सकते हैं तो करिए, नहीं करना चाहते तो कोई बात नहीं, आप पढ़ते हैं आप पढ़िए। एंड फाइनली वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए यहीं पे ख़त्म करते हैं वीडियो को और मिलते हैं अगले वीडियो में हिंदी के।